अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम स्पेसिफ़िकली देखेंगे कि E-book Design के अंदर क्या फ़ीचर्स होते हैं और उनके बारे में हमें क्या बेसिक पता होना चाहिए ताकि हम उसे समझ सकें, उसके ऊपर स्टडीज़ कर सकें और जो स्टडीज़ हुई हैं उनको हमें पढ़ने में आसानी हो। तो जो ई बुक हमारे सामने आती है, डेफिनेटली वो तमाम बुक्स जो इलेक्ट्रॉनिक बुक्स हैं वो तमाम की तमाम ई बुक्स ही कहलाती हैं। अब इसके अंदर वर्ड्स भी होते हैं, इमेजेस भी होते हैं, जैसे कि हमारी दूसरी किताबों के अंदर मौजूद होते हैं, लेकिन इसके अंदर और इंटरेक्टिव फ़ीचर्स भी मौजूद होते हैं जो हमारी प्रिंट बुक्स के अंदर मौजूद नहीं होते। मिसाल के तौर पे इसके अंदर बिल्टअप डिक्शनरीज़ हो सकती हैं। आप किसी वर्ड पे क्लिक कर सकते हैं तो डिक्शनरी खुल सकती है, उसमें आपको उसके सिनोनिम्स मिल सकते हैं, डिफरेंट मीनिंग मिल सकते हैं और डिफरेंट लैंग्वेजेस में आपको उसकी मीनिंग भी मिल सकते हैं। कुछ ई बुक्स के अंदर ये फ़ीचर्स भी मौजूद हो सकते हैं। आप उसकी प्रोनाउंसिएशन के बारे में जान सकते हैं, जब आप क्लिक करते हैं तो आपको साउंड से पता चल जाता है कि वो प्रोनाउंस कैसे होता है। गेम्स भी किताबों के अंदर मौजूद होती हैं, म्यूज़िक मौजूद होता है, कॉमन फीचर है ये हमारा छोटे बच्चों की ई बुक्स के साथ। और डिफरेंट साउंड इफ़ेक्ट्स जो होते हैं वो भी ई बुक्स में मौजूद होते हैं। अगर ई बुक जो है आ, उसके अंदर विजुअलाइजेशन के जो एलिमेंट्स हैं उसके साथ साथ अगर स्टोरी टेलिंग हो रही है तो डेफिनेटली बैकग्राउंड साउंड भी कई दफ़ा उसके अंदर मौजूद होता है। एनिमेशंस मौजूद हो सकती हैं, जो आप इलस्ट्रेशंस देख रहे हैं वो एनिमेटेड फॉर्म में हो, और डेफिनेटली रिकॉर्डेड नरेशन भी मौजूद हो सकती है कि कोई इसको रीड आउट कर रहा हो, आप उसे पोस्ट भी कर सकते हैं, स्टॉप भी कर सकते हैं, रिवाइंड भी कर सकते हैं, फॉरवर्ड भी करके दोबारा सुन सकते हैं। अब बच्चे जब ई बुक अपने कंप्यूटर पे देख सकते हैं, आईपैड्स पे देख सकते हैं, टैबलेट्स पे देख सकते हैं, या जो भी हमारे पास ई रीडर्स मौजूद हैं, जैसे हमारे पास कोबो मौजूद है, हमारे पास किंडल्स मौजूद है, डिफरेंट टाइप के गैजेट मौजूद हैं जिसके थ्रू हम ई बुक्स को एक्सेस कर सकते हैं। अब ये जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म्स हैं, इसमें जो किताबें मौजूद हैं, चाहे उसमें ज़्यादा फीचर मौजूद हैं या नहीं, एनिमल एनिमेशन मौजूद है या नहीं, साउंड मौजूद है या नहीं, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है, प्रिंट फॉर्म में आपके हाथ में नहीं है, तो वो ई बुक ही है। तो बहुत सी ऐसे आप अपने लिए जर्नल्स देखते होंगे, किताबें देखते होंगे जो आपको ई फॉर्मेट में मिल जाती होंगी, वो भी ई बुक्स ही कहलाती हैं, जबकि उसके अंदर बहुत से जो फीचर्स जो हैं जो अभी हमने बच्चों की किताब में डिस्कस किए वो मौजूद नहीं होते। कुछ फीचर इसके अंदर ऐसे होते हैं जो क्वालिटी E-book Design का और उसके स्ट्रक्चर का हिस्सा होते हैं। जितनी अच्छी ई बुक होगी उसके अंदर ये कॉमन फीचर्स जो होते हैं मौजूद होते हैं। आपकी डिज़ाइन कैटेगरी में क्या चीज़ें आ जाती हैं, आ, मिसाल के तौर पे बुक प्रोसेसिंग आ जाती है, आ, उसके अलावा मल्टीमीडिया आ जाता है पिक्चर के अंदर कि पिक्चर मूव कर सकती है, कलर्स चेंज हो सकते हैं, बड़ी हो सकती है, छोटी हो सकती है, एनिमेशन है। प्रिंट के अंदर मल्टीमीडिया एलिमेंट्स मौजूद होते हैं। आपकी रेटिंग सिस्टम होता है, अगर वो छोटी ई बुक्स हैं आप उसमें बता सकते हो कि आपको इसके फ़ीचर्स पसंद आए या नहीं आए। आपकी स्टोरी कॉन्ग्रुएंस होती है आपके हॉट स्पॉट्स के साथ, आ, जो भी उसके अंदर मल्टीपल हॉट स्पॉट मौजूद होते हैं, स्टोरी का उससे रिलेशनशिप होता है।
और अगर आप उसको क्लिक ऑन करते हैं तो वो स्टोरी को एनहेंस करते हैं, ना कि डिस्टर्ब करते हैं। उसके अलावा ई बुक्स का एक क्वालिटी ई बुक्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर होता है, वो इंटरेक्टिव होती है। डेफिनेटली बच्चे या बड़े जो भी ई बुक इस्तेमाल कर रहे होते हैं, under the supervision of the adult, आप ई बुक के साथ बहुत से इंटरेक्टिव फीचर्स के साथ प्ले कर सकते हो, आ, उनको इस्तेमाल कर सकते हो और उससे फ़ायदा उठा सकते हो। स्टडीज़ हमें बताती हैं कि हमारे पास तीन डिज़ाइन डोमेन्स हैं ई बुक के अंदर। जब हम किसी भी ई बुक की क्वालिटी को चेक कर रहे होते हैं कि ई बुक कितनी अच्छी होगी, स्पेशली टीचर्स जब हम उनको अपनी क्लासरूम में लाना चाहते हैं, बच्चों के साथ इस्तेमाल करना चाहते हैं। आप पहले फीचर जो हम देखते हैं वो हम देखते हैं डिज़ाइन के अंदर उसका मल्टीमीडिया फ़ीचर्स क्या है। आ, उसके हमारा जो फोकस होता है इसके ऊपर वो होता है प्रेजेंटेशन ऑफ वर्ड्स के ऊपर कि वो स्पोकन है या वो प्रिंटेड फॉर्म में है। हमारा फोकस होता है इस चीज़ के ऊपर कि जो ग्राफिक्स हैं, जो विजुअल्स हैं, आ, वो ऐसी ही होनी चाहिए जो कि थोड़ी प्रिंट फॉर्म के साथ मैच होती हों, ताकि वो उसका सूटेबल फॉन्ट साइज़ हो बच्चों की उम्र के मुताबिक, उसका जो फॉन्ट की सिलेक्शन है वो ऐसी हो जो रीडेबल हो। ये तमाम फीचर्स जो हैं हम मल्टीमीडिया डिज़ाइन के अंदर देख रहे होते हैं। इंटरफेस डिज़ाइन कुछ टेक्निकल चीज़ें हैं जो टेक्निकल लोग देख सकते हैं क्वालिटी को चेक करने के लिए। आज एक्सप्लेन करती है कि इसका फॉर्मेट कैसे बना हुआ है, इसके कंट्रोल्स कैसे हैं, इसका कन्वेंशन ऑफ यूज़ कहाँ पे है। लर्निंग डिज़ाइन स्पेसिफिकली टीचर्स को देखना चाहिए आज जब वो कोई ई बुक सेलेक्ट कर रहे होते हैं अपने क्लासरूम के लिए, फंडामेंटली वो इंस्ट्रक्शंस के साथ जो है आ, उसको डील कर रहा होता है। उसके अंदर डिफरेंट किस्म के हमारे लूप्स मौजूद होते हैं जिसका पर्पस होता है, कंटेंट होता है, फीडबैक देना होता है। अब मिसाल के तौर पे हमारे जो लर्निंग डिज़ाइन के अंदर एक फ़ीचर आता है वो ये आता है कि जो ई बुक आपके पास मौजूद है उसके अंदर जो इंस्ट्रक्शन है, क्या उसके अंदर बताया गया है कि ये जो ई बुक है ये रिसेप्टिव वोकेबलरी के लिए है या एक्सप्रेसिव सेंटेंसिंग या वोकेबलरी के लिए है। सो कई दफ़ा ये फ़ीचर्स बताए गए होते हैं ई बुक के अंदर और उसके साथ टीचर्स जो हैं उनके लिए आसान होता है आ, उन स्टोरीज़ को सेलेक्ट करना अकॉर्डिंग टू देयर जो भी उनके स्टूडेंट लर्निंग आउटकम है आ, उस एज के मुताबिक। नॉलेज कैटेगरीज बताई गई होती हैं बुक्स के अंदर कि ये जो ई बुक हैं इसके अंदर फैक्चुअल नॉलेज है, पिक्चर्स जो हैं वो किस किस्म की पिक्चर्स हैं या फिक्शनल हैं। आ, ये तमाम चीज़ें भी ई बुक के क्वालिटी ई बुक के फ़ीचर्स में होनी चाहिए जो टीचर्स को जानना ज़रूरी होती हैं उनके लिए। क्वालिटी ई बुक के फ़ीचर जो इंस्ट्रक्शन के लिए ज़रूरी है उसके अंदर कॉग्निटिव डिमांड भी अगर बता दी जाती है तो ये बहुत ही अच्छा होता है टीचर्स के लिए उन ई बुक को सेलेक्ट करने के लिए। आ, उनको पता होता है कि हमारे बच्चों की कॉग्निटिव एज क्या है, उसके मुताबिक फिर वो ई बुक से गाइडलाइन लेते हैं। अगर ई बुक में ये भी लिखा हो कि जो इसके अंदर कंटेंट है, एनिमेशन है, वो किस एज लेवल की है, किस मेंटल लेवल की है। डिज़ाइन फ़ीचर के अंदर आ, हमारे पास एक रिसर्च स्टडी है हमारे सामने शिमर की एंड कॉरेट की।
टू थाउजेंड नाइन में इन्होंने ये स्टडी की थी और उन्होंने बताया था कि जो हाई लेवल की हाई क्वालिटी डिज़ाइन फ़ीचर्स होते हैं ई बुक में, बेसिकली वो फैसिलिटेट करते हैं बच्चों की लर्निंग को, उनकी लिटरेसी डेवलपमेंट को। और वो इस तरह ना सिर्फ फैसिलिटेट करते हैं, बच्चों की जो डिस्ट्रैक्शन है ना वो ई बुक के साथ रिलेटेड है, आ, और क्वालिटी ई बुक्स बच्चों को कम से कम डिस्ट्रैक्ट करती हैं। अब वो फीचर क्या हैं वो हम देख लेते हैं। Oral reading with the text highlight that eliminate the nature of print. For example word boundaries मौजूद होती हैं, उसका हॉट स्पॉट एक्टिवेशन जो है वो टेक्स्ट के साथ अलाइन होता है। uh, उसके बाद उसके अंदर डिक्शनरी की ऑप्शंस भी मौजूद होती हैं, uh, जिसे बच्चा रिपीटेडली जाके डिक्शनरी में उस वर्ड्स को देख भी सकता है, उसकी प्रोनाउंसिएशन सुन भी सकता है। आ, उसका जो गेम मोड होता है वो डेफिनेटली टेक्स्ट से डिफरेंट होना चाहिए कि अभी बच्चा टेक्स्ट पढ़ ही रहा है तो ये ना हो कि गेम मोड गलती से ऑन हो जाए किसी टच के या हॉट स्पॉट के थ्रू। तो उसमें डिफरेंसेस होते हैं ताकि बच्चा प्रॉपरली उसे गो थ्रू कर ले। तो ये क्वालिटी फ़ीचर्स हैं एक क्वालिटी ई बुक के। आ, जब टीचर्स लेने लगते हैं तो उनको इन चीज़ों को ज़रूर देखना चाहिए।